आप देख रहे हैं KHATPATNEWS.
नमस्कार, KHATPATNEWS में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अपूर्वा सिंह। छत्तीसगढ़ बीजेपी प्रभारी डी पुरंदेश्वरी आज सुबह रायपुर पहुंची। उनके साथ ही सह प्रभारी नितिन नवीन भी रायपुर पहुंच चुके हैं। यहां पहुंचने पर बीजेपी नेताओं ने एयरपोर्ट पर उनका स्वागत किया। उसके बाद भाजपा कार्यालय में बीजेपी पदाधिकारियों की बैठक रखी गई।
इस दौरान संभाग और जिला स्तर के पदाधिकारियों से भी पुरंदेश्वरी ने चर्चा की। छत्तीसगढ़ बीजेपी प्रभारी डी पुरंदेश्वरी का ये तीन दिवसीय दौरा है। इस बीच वे संगठन को और मजबूत बनाने के लिए बीजेपी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं से चर्चा करेंगी। उनके साथ सह प्रभारी नितिन नवीन के साथ ही प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय भी मौजूद रहे। बैठक के बाद प्रदेश प्रभारी डी पुरंदेश्वरी ने बताया कि प्रदेश प्रभारी का दायित्व सौंपने के बाद एक पहली बैठक हुई थी और उसके बाद आज दूसरी बैठक एक महीने बाद हुई है। बैठक में जो दिशा निर्देश दिए थे उसका रिव्यू लेने आज आए थे। संगठन विस्तार और सभी प्रभारियों के गठन का कार्य लगभग पूर्ण हो चुका है। छत्तीसगढ़ में बीजेपी को सशक्त रूप प्रदान करने एक्शन प्लान तैयार किया जा रहा है। पार्टी को जड़ से मजबूत बनाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने आगामी रणनीतियों पर कहा कि पार्टी वर्तमान मुद्दों पर लड़ाई लड़ेगी। वर्तमान में धान खरीदी के मुद्दे पर किसान को घेरने की रणनीति बनाई जाएगी। कांग्रेस आरोप लगा रही है कि केंद्र सरकार किसानों की विरोधी हो चुकी है, पर राज्य सरकार किसानों के पक्ष में ही नहीं है। धान खरीदी में राज्य सरकार को धान खरीदी का कोटा 28 लाख मीट्रिक टन दिया गया था, जिसे वो पूरा नहीं कर पाई है। और यही नहीं, 9000 करोड़ की राशि केंद्र की ओर से दी गई थी, उससे भी ये कलेक्ट नहीं कर पाई है। Bureau report, KHATPATNEWS.